सोलन में चंबा घाट के समिप गरीब लोगों के लिए 96 फ्लैट बनाय जा रही हैं फ्लैट बनाने की प्रक्रिया को आरंब होई करीबन 8 वर्ष हो चुके हैं लेकिन अभी तक एक भी फ्लैट पूरी तरह से बन कर तयार नहीं हुआ है किंदर सकार नहीं योजना बीच में बन कर दी थी कुछ अपात्र लोगों ने भी फ्लैट के लिए आवेदिन कर दिया था इन सभी पेचीतकियों के कारण फ्लैट का काम अधर में लटका रहा नगरपरशत ने पैसे की कमी के चलते कुछ फ्लैट बेचने का मन भी बना लिया था लेकिन कुछ पार्शदों ने इसका बिरोध किया तो नगरपरशत को ये फैसला बदलना पड़ा अब 96 फ्लैट केबल गरीवों को दिये जाएंगे और जिन लोगों ने आवेदन किया है उन्ही को ये उपलब्ध होंगे नगरपरशत अध्यक्ष देविंदर ठाकों ने बताय कि निर्मान कारे चला है जल्द ही फ्लैटों का निर्मान हो जाएगा अधिक चानकारी देते हुए नगरपरशत अध्यक्ष देविंदर ठाकों ने बताय कि आवासी योजना के तहट 96 फ्लैट बनाए जा रहे हैं जिसमें से 24 फ्लैटों का एक ब्लोक लगबग बन कर तयार हो चुका है और उमीद है कि बागी फ्लैट भी अक्तूबर माह तक बन कर तयार हो जाएंगे इन फ्लैटों के लिए सरकारी खर्चा करीवें 12 लाक रुपए आया है लेकिन गरीबों जरूरत मंदों को जो बिना घर के अपने जिंदगी बिता रहे हैं उन्हें ये घर महस सवा लाक में उपलब करवाय जा रहे है ये घर जल्द बन कर तयार हो जाएंगे और इसी वर्च ये आवेदिन करताओं को स्मर्पित कर दिये जाएंगे हमारे IHSDP जो ये प्लान था अवासी योजना थी जो गरीबों को फ्लैट देने थे एक काफी लंबित पडिवी थी क्योंकि ये स्कीम सेंटर गवर्मेंट ने बंद कर दे थी पन्तू हमारे काम अधूरे रहते इसके कही रीजन थे पन्तू अब हम इसको काफी आगे तक लाए हैं और मुझे ऐसा विश्वास है कि हम चार या पांच मिन्ने में लोगों को सारे फ्लेट चानवे की चानवे अबंतित कर देंगे इसमत चोविस फ्लेट जो है एक ब्लॉक चोविस फ्लेटों का आल्मोस्ट 90 परसेंट कंप्लीट है और अगला 24 भी तकरीवन 80% complete है और जो बाकी 48 वज़ते हैं वो भी 60% complete है तो मुझे ऐसा विश्वास है कि हम इसको जुलाई, अगास, सप्टमबर, अक्तूबर में काम करके नॉम्बर तक या अक्तूबर के एंड तक इसको बंडित कर देंगे इसमें हर प्रकार किस विज़ा प्राप्त होगी क्योंकि जो गरीब लोग हैं उनका इसकी जो कॉस्ट आज की डिट में 12 लाख रपे पर फ्लैट है परंतु जो ये गरीब लोग हैं हम इनको 1.5 लाख या 100 लाख रपे में ही दे रहे हैं और बहुत से ऐसे गरीब लोग हैं जिन्होंने कोई 1.5 लाख रपे से ज्यादा जमा करा दी हैं चार या 5.000 लाख मेंने की जमा कराई है और 20 लाख रपे में इनको हम प्रेफरेंस देंगे और विदिन 3 मंथ इनको अलोट करी देंगे इसमें जो हमारा सर्वे हुआ था वो 2012 में हुआ था उस वक्त 112 एप्लिकिशने आई थी और जब उसकी चान बीन गई थी उससे के पास घर निकले और इनके पास सिर्फ 40 एप्लिकिशने हमारे पास रहे थी जिनके पास मेकान नहीं थे उनको हमने निर्देश दिये थी कि वो थोड़ थोड़े पैसे जमा कराते रहे और जैसे ही फ्लेट कंप्लीट होगे तो उनको अब बंटित कर दिया जाएंगे तो इस सेल्सले में कोई 20 आदमियों ने पैसे जमा करा हैं बागी थोड़े लोगों और भी रहे हैं अब हमारे पास जो पात्र हैं जो अधिकारी हैं उनका जो बीस से बैलिस लोग हैं और जैसे बैली लोगों को इनको हम तीन या चार मीने में आये फ्लेट अबंटित कर देंगे और बाकी बैलिस जो लोग है जिनकी अप्लिकेशन आई है फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व जिनकी पहले अप्लिकेशन आई है उनको हम बलाकर उनको अबंटित कर देंगे